Good morning children. Today we will make a Santa Claus. See, ये देखिए है ना प्यारा सा। Now let's start. इसको रख देते हैं। अब इसके लिए हम लोग को क्या क्या मटेरियल चाहिए बच्चों? एक रेक्टेंगुलर शेप का रेड कलर का पेपर लेंगे। तो छोटा बनाना है तो छोटा लीजिए, बड़ा बनाना है तो बड़ा लेंगे। और उसको फिर कोन बनाएंगे। कोन बनाना आता है सबको। कोन बनाएंगे, ऐसे करेंगे। और इसको करने के बाद यहाँ पे फेविकोल लगा के इसको स्टिक कर देंगे। इसको स्टिक कर देंगे और फिर इस पोर्शन को जो ये एक्स्ट्रा है इसको कट कर देंगे ताकि ये खड़ा हो सके। ठीक है बच्चों, ये इस तरह से खड़ा हो जाएगा। अब हमने पहले से एक ये रेड कलर का कोन बना के रख लिया था ताकि हमारा काम इजी हो जाए। अब हमने ये कोन बना लिया। अब बाकी चीज़ें बच्चों देखिए हमें क्या-क्या चीज़ें तैयारी करनी है। एक फेस और जैसे इनका ये दाढ़ी है, दाढ़ी बनाने के लिए पेपर को लेंगे और उसमें ऐसे करके ड्रॉ कर लेंगे और फिर इसको कट करके ये शेप आ जाएगा। इसी तरह से ये जो मूछ है, मूछ के लिए बच्चों ऐसे करेंगे, यूं शेप बना देंगे और फिर हम इसको कट कर देंगे और ये मूछ बन गई। टू आईज, नोज, दो ये बूट और ये बेल्ट, ये भी देखिए पहले से बना लेंगे। और ये टू इसकी हैंड्स हैं। अब हमने ये सब कर लिया था और हमने फिर पहले से ये चिपका लिया। इसको देखिए क्या किया था, ये जो फेस था इसको इसमें ऐसे लगाएंगे। ठीक है बच्चों, यहाँ पे ये मूछ चिपकाएंगे, ये नोज लगा देंगे यहाँ पे, ठीक है, जैसे ये हमने लगाया है। और यहाँ पे टू आईज, ये देखिए जैसे ये है ना, इसमें हाथ में नहीं आ रही है, ये देखिए हमने ये बना के रखा है। ठीक है बच्चों, ये बन के तैयार हो जाएगा। अब देखिए बच्चों क्या करना है, ये जो हमने दो इनके ये हैंड्स बनाए थे इसमें भी हमको फेविकॉल लगाना होगा और इधर पीछे देखिए, पीछे ऐसे करके स्टिक कर देंगे। ठीक है, इसी तरह से दूसरे हैंड में फेविकॉल लगाया और इसको भी, ये भी थोड़ा सा सूखने में टाइम लेता है इसलिए ये निकल रहा है। ये हम इसको ऐसे लगा देंगे। ठीक है बच्चों, अब हम क्या करेंगे, ये जो हमने कोन बनाया था इसको हमको यहाँ पे ऐसे लगाना है। ठीक है, अब हम यहाँ पे पीछे फेविकॉल लगाएंगे।
थोड़ा सा टाइम लगता है चिपकने में, सूखने में। ये देखिए, ये हम इसको ऐसे लगा देंगे, ये इनके हैंड हो जाएँगे। थोड़ा सा आपको पकड़ के रखना पड़ेगा ताकि ये चिपक जाए, स्टिक हो जाए अच्छे से सूख करके। अब क्या करेंगे, ये हमने जो बच्चों बेल्ट बनाई थी ना पहले से, अब हमें इनकी बेल्ट में फेविकॉल लगाना होगा। तो रखेंगे पलट करके और बेल्ट में हम ग्लू लगा रहे हैं। और फिर इसको देखिए कहाँ लगाएँगे। ये जो पोर्शन था ये सेंटर में आए, पीछे नहीं जाना है। इसको आप यहाँ पे सेंटर में लगाएँगे और फिर बाकी पोर्शन को आप पीछे ले जाएँगे और उसको पीछे स्टिक कर देंगे। ठीक है बच्चों, ये इनकी बेल्ट बन गई। अब देखिए क्या करना है। अब बच्चा इनका ये जो टोपी पे था, एक कॉटन लेंगे, उसका बॉल बना के आप इसको यहाँ पे लगा देंगे। ठीक है बच्चों, और क्या करेंगे, यहाँ पे, यहाँ पर भी बच्चों हम कॉटन लगा देंगे या हम वाइट पेपर को लेंगे और उस पर भी ग्लू लगाएँगे और इसको यहाँ पे ऐसे करके लगा देंगे। ये ठीक है, आप यहाँ पे इसको अच्छे से स्टिक करेंगे ताकि ये निकले नहीं, क्योंकि थोड़ा सा सूखने में टाइम लगता है। अब देखिए इतना हो गया। अब आपको इनके जो शूज़ बनाए थे वो देखिए कैसे लगाएँगे। ये लिया, ऐसे इस तरफ लगाया आगे की पोर्शन में, इसी तरह से इसमें भी, और इनको अंदर रखेंगे और अंदर की तरफ हाथ से दबाएँगे तो ये अंदर स्टिक हो जाएगा। ये देखिए हमने उंगली डाल के प्रेस किए दिया। अब इतना हो गया। अब आप स्केच पेन से बच्चों यहाँ पे बटन्स बना दीजिए और ये आपका क्या बन गया, Santa Claus, है ना बच्चों। ये देखिए एक छोटा सेंटा, एक बड़ा Santa. Okay children, Merry Christmas, thank you.